Hello everyone, welcome back to my channel. Hope you all are doing good. So अगर आपने मेरी लास्ट वीडियो देखी है तो आप लोगों को पता होगा कि हम लोगों ने डिस्कस किया था एक्सपेक्टेशन ऑफ सैम्पल वेरिएंस की वैल्यू, तो वो तो हमारा एस्टिमेट हो गया था। नाउ अब इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे सैम्पल टोटल के अनबायसनेस के बारे में। तो आप लोगों को पता है सैम्पल टोटल को हम लोग स्मॉल वाई से रिप्रेजेंट करते हैं एंड स्मॉल वाई की वैल्यू होती है n times y bar, because mean की वैल्यू आप लोगों को पता है, मीन की वैल्यू होती है sample total divided by total number of observations. तो वो ऑब्जर्वेशंस हम लोगों ने राइट हैंड साइड पे भेज दिए हैं। तो हम लोग देखिए सैम्पल टोटल को इस तरह से लिख सकते हैं। सो अनबायसनेस ऑब्टेन करने के लिए हम लोग इसकी दोनों साइड एक्सपेक्टेशन ऑपरेट करेंगे। सो ये हो जाएगा expectation of small y is equal to n times expectation of capital Y. So हम लोग ऑलरेडी ऑब्टेन कर चुके हैं that unbiased estimate of sample mean is the population mean, that means expectation of small y bar is capital Y bar. So यहाँ पे हम इसकी वैल्यू सब्सटीट्यूट कर देंगे, तो इसकी वैल्यू है n times capital Y bar. So अब आप लोग यहाँ से देख सकते हैं कि एक्सपेक्टेशन ऑफ वाई की जो वैल्यू है वो कैपिटल वाई नहीं हो सकती है। क्यों नहीं हो सकती है? बिकॉज हम लोगों को पता है कि कैपिटल वाई बार का जो नोटेशंस होता है, उसका जो फॉर्मूला हम लोगों ने पढ़ा था वो क्या होता है, one upon capital N summation over I and Y I. And population total को जो हम लोगों ने कंसीडर किया है वो हम लोगों ने कैपिटल वाई से कंसीडर किया है, तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे कैपिटल वाई अपॉन एन। तो यहाँ से आप लोग देख सकते हैं कि हम लोग स्मॉल एन वाई बार है तो उसको हम लोग कैपिटल वाई बार नहीं लिख सकते हैं। इसका मतलब कि यहाँ पे स्मॉल एन है, अगर कैपिटल एन होता तो हम लोग यहाँ पे कैपिटल वाई बार कैपिटल वाई लिख देते और कैपिटल वाई होता है आपका population total, तो यहाँ से हम लोग बोल देते हैं कि सैम्पल टोटल जो है वो अनबायस्ड एस्टिमेटर है population total का, बट यहाँ पे कैपिटल एन नहीं है, तो कैपिटल एन नहीं है इसका मतलब कि हम लोग यहाँ पे जो वाई है population total वो नहीं लिख सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग सिंपल कह देंगे कि sample total is not unbiased estimator of population total. तो यहाँ से ये चीज़ हमारी प्रूव हो गई है। नाउ अब हम लोग देखेंगे वेरिएंस ऑफ सैम्पल टोटल। तो यहाँ पे हम लोग लिख लेते हैं variance of sample total. And one more thing, आप लोग मुझे ये ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि जैसे मैं पहले वाला जो नॉर्मल पेन, ये जो मैं ये वाला पेन यूज़ कर रही थी, इससे वीडियोस आप लोगों को सही लग रही थी या इस मार्कर से? अगर इस मार्कर से आप लोगों को वीडियो सही लग रही है तो आप लोग मुझे बताइएगा, तो मैं इसी से ही अपने वीडियोज़ को रिकॉर्ड करूँगी। सो अब देखिए, अब यहाँ पे देखिए वेरिएंस ऑफ सैम्पल टोटल हम लोग किस तरह से निकालेंगे। तो सबसे पहला काम आपको करना है, फर्स्ट स्टेप आप लोग लिखोगे that sample total is written as y is equal to n times y bar. Now what we have to do is we have to find variance of this sample total. तो हम लोगों को दोनों तरफ वेरिएंस ऑपरेट करना पड़ेगा।
So variance of y is equal to variance of n y bar. And अब हम लोग यूज़ करेंगे प्रॉपर्टी ऑफ वेरिएंस। तो वेरिएंस की जो प्रॉपर्टी है वो हमें कहती है कि वेरिएंस कांस्टेंट इंटू वेरिएबल। अगर वेरिएंस हम लोग निकाल रहे हैं किसी भी ऐसे टर्म का जिसमें एक कांस्टेंट मल्टीप्लाई है, तो जब कांस्टेंट बाहर निकलता है तो कांस्टेंट पे स्क्वायर हो जाता है लाइक दिस। तो हम लोग इस प्रॉपर्टी का यूज़ करेंगे। तो यहाँ से हमें पता है कि n, n is a sample value and sample value is a constant value. तो जब एन इससे ब्रैकेट से बाहर आएगा तो हम लोग लिख देंगे एन टाइम्स एन का यहाँ पे हो जाएगा square using this property, and ये हम लोग लिख सकते हैं वेरिएंस ऑफ वाई बार। अब आपको पता है कि यहाँ पे जो हम लोग डिस्कशन अभी कर रहे हैं वो कर रहे हैं simple random sampling with replacement. तो हम लोगों ने ऑलरेडी फाइंड किया है that variance of sample mean in case of simple random sampling with replacement वो क्या होता है आपका, वो होता है आपका सिग्मा स्क्वायर अपॉन एन। हम लोगों ने अपनी पिछली वीडियोस में ये ऑलरेडी फाइंड किया हुआ है, और अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी है तो मैं उसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। तो यहाँ से आप लोग देख सकते हैं एन से एन कैंसिल आउट हो जाएगा और हमारे पास बचेगा एन टाइम सिग्मा स्क्वायर। तो एन टाइम सिग्मा स्क्वायर यहाँ पे आ चुका है। तो देखिए यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं variance of y is n time sigma square. अब मान लीजिए कि क्वेश्चन में, एग्जाम में आप लोगों ने तो ये फाइंड किया है कि वेरिएंस ऑफ सैम्पल टोटल क्या होता है, तो वो आप लोग को पता है। बट अगर आप लोगों से एग्जाम में बोले that find the estimate of variance of sample total, मतलब ये आपका वेरिएंस ऑफ सैम्पल टोटल है बट इसका ही एस्टिमेट फाइंड करने को बोल दिया जाए, तो इसका अगर एस्टिमेट की बात करी जाएगी तो आप लोग दोनों तरफ ही एस्टिमेट लगाओगे। तो एस्टिमेट का साइन जो होता है वो कुछ इस तरह से कैप के फॉर्म में होता है। अब देखिए आप लोगों को पता है कि सिग्मा कैप स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है। अब अगर नहीं पता है तो मैं बता दूं, हम लोगों ने पिछले वीडियोस में फाइंड किया था that expectation of small s square, यहाँ पे स्मॉल एस स्क्वायर आपका क्या है, सैम्पल वेरिएंस है। तो expectation of small s square is sigma square. Then यहाँ से अगर सिंपल एस स्क्वायर हम लोग देखें तो एक्सपेक्टेशन इधर से अगर हटता है तो यहाँ पे कैप लग जाता है, तो हम लोग एस सिग्मा स्क्वायर कैप जो है उसकी जगह पे एस स्क्वायर यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये वैल्यू देखते हुए हम लोग यहाँ पे लिख देंगे एन टाइम्स एस स्क्वायर। तो ये variance of population total cap है और इसकी वैल्यू आ जाती है एन एस स्क्वायर। तो I hope कि ये चीज़ आप लोगों को समझ में आई होगी। अब देखिए नेक्स्ट, अभी देखिए मैं आपको एक स्टेप बाय स्टेप बताती रहूँगी कि सैम्पल टोटल और population total की वैल्यूज़ किस तरह से निकलती हैं, बिकॉज एग्जाम में ये पूछा जाता है तो आप लोगों को भी ये पता होना चाहिए। अब देखिए यहाँ पे हम लोग फाइंड करने वाले हैं estimate of population total. अब population total का एस्टिमेट हम लोग यहाँ से फाइंड करेंगे। तो यहाँ से आप लोग देख सकते हैं population total को हम लोग किस तरह से लिख सकते हैं। तो डायरेक्ट सबसे पहले तो मैं आपको पॉपुलेशन मीन का फॉर्मूला लिख के दिखा रही हूँ, one upon N summation Y I. Then इस वाले टर्म को आप क्या लिख सकते हो, y upon N, because Y is population total. और यहाँ से ही हम लोग जो population total है उसकी वैल्यू फाइंड कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे आप लोगों को करके बताती हूँ। तो देखिए यहाँ से हम लोग लिख लेंगे y is equal to n times Y bar.
अब आप लोग को पता है कि हम लोगों को निकालना है एस्टिमेट, तो एस्टिमेट को फाइंड करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, दोनों तरफ ही कैप का यूज़ करते हैं। तो दोनों तरफ देखिए हम लोगों ने कैप जो है वो ऑपरेट कर दिया है। अब कैप ऑपरेट कर दिया है तो यहाँ से देखिए हम लोग क्या लिख सकते हैं, हम लोग लिख सकते हैं y cap is equal to n times small y bar इसकी जगह पे। अब इसकी जगह पे ये कैसे हम लोगों ने रखा, ये ऐसे रखा बिकॉज हम लोगों ने ऑलरेडी फाइंड किया है कि expectation of small y bar is capital Y bar. And यहाँ से जब एक्सपेक्टेशन जो है वो हटेगा तो एक्सपेक्टेशन हटता है तो दूसरी तरफ कैप लग जाता है। तो देखिए यहाँ पे हम लोग कैप लगा सकते हैं। तो यहाँ से आप लोग देख सकते हैं कि इसका यूज़ करते हुए हम लोगों ने y cap, y bar cap की जगह पे सब्सटीट्यूट कर दिया है स्मॉल वाई बार। तो यहाँ से ये वैल्यू आ गई है आपकी estimate of population total. Okay, हमें लग रहा है कि आप लोग को ये समझ में आ रहा होगा। अब देखिए हम लोग फाइंड करेंगे unbiasedness of estimate of population total. तो अनबायसनेस फाइंड करनी है किसकी, population total की। तो सबसे पहले आप लोगों को निकालना क्या है, रखना है आप लोगों को population total, बिकॉज यहाँ पे क्या है unbiasedness of estimate of population total. तो सबसे पहले तो देखिए आप लोग population total लिख लीजिए। तो हम लोगों ने population total लिखा। अब एस्टिमेट भी वर्ड यूज हुआ हुआ है तो दोनों तरफ हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे एस्टिमेट्स जो है वो ऑपरेट कर देंगे। तो एस्टिमेट्स ऑपरेट कर दिया। अभी आप लोगों ने देखा है कि हम लोगों ने ये यहाँ पे फाइंड किया था, तो यहाँ पे ये फाइंड किया था तो इसकी वैल्यू यहाँ से क्या आई हुई थी, कैपिटल एन वाई बार। तो यहाँ से ये वैल्यू लिख ली। अब हमें इसका फाइंड करना है अनबायसनेस। तो अनबायसनेस फाइंड करने के लिए हम लोग दोनों तरफ एक्सपेक्टेशन ऑपरेट कर देंगे। तो जब हम लोग एक्सपेक्टेशन ऑपरेट करेंगे तो ये हो जाएगा एन स्मॉल वाई बार। तो यहाँ से जब ब्रैकेट से देखिए एन बाहर आएगा तो ये हो जाएगा n expectation of small y bar. And आपको पता है कि, अ, expectation of small y bar क्या होता है, वो होता है कैपिटल वाई बार। बिकॉज हम लोगों ने जब अनबायसनेस ऑफ सैम्पल मीन पढ़ा था तो ये हम लोगों ने फाइंड किया था, वो आप लोग पिछली वीडियोस में देख सकते हो। तो देखिए यहाँ से हम लोग जब ये लिखेंगे तो देखिए एन वाई बार, तो एन वाई बार को हम लोग क्या लिख सकते हैं, अगर आप लोग देखो तो एन वाई बार को हम लोग population total लिख सकते हैं। तो यहाँ से हमारा वैल्यू क्या आ जाती है, expectation of y cap is equal to y. मतलब ये हो गया कि जो population total का एस्टिमेट है वो अनबायस्ड एस्टिमेटर होता है population total का। अब आप लोग ये वर्ड्स याद कर लो तो आप लोग को दिक्कत नहीं होगी। तो यहाँ से हमें ये चीज़ मिल गई है। सो, अब अगर बोल दिया जाए कि आपको फाइंड करना है variance of estimate of population total, मतलब आप लोगों को वेरिएंस फाइंड करना है estimate of population total का। तो सबसे पहले population total लिखते हैं, y is equal to n times y bar. Then इसमें बोला है एस्टिमेट, तो इस पे हम लोग ऑपरेट कर देंगे एस्टिमेट। जब एस्टिमेट ऑपरेट करते हैं तो यहाँ पे हम लोग स्मॉल वाई बार लिख सकते हैं, जैसे कि हम लोगों ने ऊपर किया था। तो ये हो जाएगा n times small y bar. तो अब हम लोग को क्या करना है, वेरिएंस फाइंड करना है इस चीज़ का। तो यहाँ पे लगाया वेरिएंस, दोनों तरफ ही हम लोग वेरिएंस को ऑपरेट कर देंगे। तो variance n times वाई बार हो जाएगा। अब आप लोगों को, सॉरी यहाँ पे ब्रैकेट नहीं होगा, यहाँ पे होगा। अब देखिए आप लोगों को मैंने भी यहाँ बताया था वेरिएंस की प्रॉपर्टी, जब कांस्टेंट वेरिएंस से बाहर निकलता है तो उस पर स्क्वायर लग जाता है। एंड एन क्या है, एन आपका पॉपुलेशन साइज है, तो पॉपुलेशन साइज जो है वो भी आपका कांस्टेंट होता है लाइक सैम्पल। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, एन को हम लोग बाहर निकाल लेंगे तो ये एन स्क्वायर हो जाएगा, then variance of small Y bar हम लोगों ने कर दिया। अब इसके बाद आप लोग यहाँ से देख सकते हो ये हो जाएगा N times variance of Y bar. तो वेरिएंस ऑफ वाई बार जो है आप लोग इस यहाँ पे कौन सी वैल्यू यूज़ करोगे, आप लोग यूज़ करोगे sigma square upon N, because अभी हम लोग पढ़ रहे हैं simple random sampling with replacement, और उसका जो वेरिएंस है हम लोगों ने सैम्पल मीन का जो वेरिएंस फाइंड करा था वो था सिग्मा स्क्वायर अपॉन एन। तो यहाँ पे वैल्यू हम लोगों ने रख दी है। अब यहाँ पे वैल्यू हम लोगों ने रख दी तो इसके बाद देखिए ये तो वैल्यू इसकी आ गई है, बट यहाँ पे एक चीज़ और पूछ ली जाती है। आप तो देखिए ऐसे करके इसको ब्रैकेट में करके क्लोज करके ऐसे लिख सकते हो, बट एक वैल्यू एक चीज़ ये पूछ ली जाती है, ये आपका क्या है, variance of estimate of population total. But आपसे पूछ लिया जाता है कि estimate of variance of estimate of population total, मतलब कि अगर इस चीज़ का भी आपसे एस्टिमेट पूछ लिया जाए तो इस चीज़ का भी जब एस्टिमेट पूछा जाएगा तो इस चीज़ की वैल्यू देखिए ये है। अब इसका भी एस्टिमेट पूछा जा रहा है तो इस पर आपने कैप लगाया, इस पर कैप लगाने के बाद यहाँ पे किस पे कैप लगेगा, सिग्मा स्क्वायर पे कैप लगेगा। अब सिग्मा स्क्वायर पे कैप लगा तो यहाँ से ये जो सिग्मा स्क्वायर कैप की वैल्यू है वो हम लोग यूज़ कर लेंगे। तो यहाँ पे हो जाएगा variance cap Y cap then N square, यहाँ पे हम लोग लिख देंगे एस स्क्वायर अपॉन एन, तो ये वैल्यू आ जाती है इसकी। तो ये कुछ आपके मान लीजिए केसेस थे, या फिर आप कह सकते हो अनबायसनेस एंड वेरिएंस हम लोगों ने फाइंड किया है population total और सैम्पल टोटल के रिस्पेक्ट में। सो आई होप कि आज की वीडियो आप लोग को समझ में आई होगी, और अगर समझ में आई हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स की भी हेल्प कीजिएगा। Thank you for watching this video, have a nice day.